नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I think सब ठीक होंगे, आपके घर पे, आपके फैमिली, सबके लव्ड वन सब ठीक होंगी। आज मैं आपको Gyaanipedia में कैसे आप एक आर्टिकल क्रिएट कर सकते हैं, कैसे आप एक पेज क्रिएट कर सकते हैं, उसका फुल एक्सप्लेनेशन, जी हाँ फुल एक्सप्लेनेशन दूंगा। एक्चुअली पहले भी मैंने इस पे वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन पहले मैंने शॉर्टकट में बनाया था तो किसी को समझ में नहीं आया उतना। तो बहुत लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि भाई आप थोड़ा फुल वीडियो एकदम पूरा एक्सप्लेनेशन टिप टू टिप एकदम स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेनेशन दीजिए। तो आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो बहुत बड़ा भी हो सकता है। तो आइए चलिए चलते हैं, Gyaanipedia सर्च कीजिए सबसे पहले। तो ये देखिए Gyaanipedia आ गया है। इसके जो साइट है ई एन, मैं इंग्लिश वाले Gyaanipedia, क्योंकि ये जो है सब लोग यूज़ करते हैं इंग्लिश Gyaanipedia, तो इंग्लिश वाले साइट पे मैं बता रहा हूँ आपको। तो E N dot Gyaanipedia dot co dot in ये है साइट, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इस पर क्लिक कीजिए, ये हमारा Gyaanipedia का होम पेज खुल जाएगा यहाँ पे। तो ये इसका होम पेज है। तो सबसे पहले अगर आप एकदम न्यू है, अगर आपको कुछ भी नहीं पता, एकदम ज़ीरो है इस मामले में, इसमें आपका नॉलेज जो है एकदम ज़ीरो है, तो भी ये आपके लिए बहुत फ्रूटफुल है। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं मैंने लॉगिन किया हुआ है। अगर आपने लॉगिन नहीं भी किया होगा तो आप जाके इसमें जो है अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। वो मैं दिखाता हूँ कैसे क्रिएट करना है आपको। मैं लॉग आउट कर देता हूँ। ये देखिए लॉगिन पे दबाइए। जैसे आप साइड में दबाएंगे, लॉगिन पे दबाएंगे, यहाँ पे आपको देखिए ये लॉगिन वाला पेज खुल तो जाएगा, नीचे लिखा हुआ है ज्वाइन Gyaanipedia. ये जैसे और भी विकीज़ में आता है, wikipedia में आता है ज्वाइन wikipedia, वैसे यहाँ पे ज्वाइन Gyaanipedia लिखा हुआ है। तो इस वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। इस वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आपका यूज़र नेम देना है। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं ये अगर हटा दूँ तो यहाँ पे आपका यूज़र नेम देना है, क्या यूज़र नेम आप देना चाहते हो। यहाँ पे आपको आपका पासवर्ड देना है, क्या पासवर्ड आप देना चाहते हो। यहाँ पे पासवर्ड फिर से, जो कि एक नॉर्मल वे है, सबको पता है। और यहाँ पे आपको ईमेल आईडी देना है, ऑप्शनल है ये, आप दे भी सकते हो नहीं भी दे सकते हो। और यहाँ पे जो है कैप्चा है, रीकैप्चा, वो सबको पता ही है, ये कॉमन सी बात है, कोई उतना वो नहीं है। तो ये करने के बाद आपको क्रिएट अकाउंट पर क्रिएट कर देना है। और आपने जो ईमेल आईडी दिया है उस पर जो लिंक आएगा उस पर टैप करके अपना ईमेल आईडी जो है कंफर्म कर देना है। तो चलिए आइए आप आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ मेरा।
ये क्या हुआ, हाँ लॉगिन हो गया। तो ये देखिए ये मेरा लॉगिन हो गया है। तो अब आर्टिकल को क्रिएट करने का दो तरीके हैं। तो पहले वाले में मैंने एक ही तरीका बोला था कि आपको इधर सर्च करना है क्रिएट एन आर्टिकल, हाँ सॉरी क्रिएट एन आर्टिकल, और ये जो पेज आएगा इस पर अपने आर्टिकल का नाम डाल के इधर ये आप नाम डालेंगे तो ये बटन शो होगा, तो इस बटन को दबा के आप आर्टिकल में जो भी आपका कंटेंट है उधर डाल के लिख सकते हैं। लेकिन वो तरीका जो है बहुत लोगों को समझ में आया नहीं। तो मैं एक सिंपल सा और एक तरीका बताता हूँ। जैसे कि आप अपने होम पेज पे जाइए, तो होम पेज पे जाने के बाद आप जो लिंक है इस पर टैप कीजिए। इस पर टैप करने के बाद जो लिंक है उसको एडिट कीजिए। अब एडिट करने के बाद अब ये जो मेन पेज है देखिए मेन पेज आ रहा है विकी के बाद जो पेज, ये जो पोर्शन है ये आपके आर्टिकल का नाम होता है, है ना। तो अब मैंने एक आर्टिकल मैंने पहले से बनाया हुआ है, वो मैं गूगल कीप में रखा हूँ, या फिर आप किसी भी तरह का नोटपैड या ऐसा कुछ यूज़ कर सकते हैं। आर्टिकल का नाम है शौर्य भरद्वाज। तो मैं ये इधर डाल देता हूँ, मेन पेज को काट देते हैं यहाँ पे S H A U R Y Shaurya Bhardwaj B H A R D W A J, B H A R D W A J. ये देखिए शौर्य भारद्वाज, मतलब हमारा जो विकी के स्लैश के बाद जो आता है यहाँ पे इस वाले पोर्शन में हमारे आर्टिकल का नाम आएगा। मैं बार बार बोल रहा हूँ। अब ये करने के बाद क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको जस्ट गो पे क्लिक करना है। ये देखिए मैंने क्लिक कर दिया गो पे। अब ये जो लोड होगा अब मुझे इस वाले पेज पे पहुंचा देगा। अब आप क्रिएट this page करके भी क्रिएट कर सकते हैं, या फिर ये वाला बटन दबा के क्रिएट कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग इस वाले बटन को दबा के क्रिएट करते हैं। तो अब, अब है मेन सवाल जो इसके बाद लोगों को कुछ नहीं पता, क्योंकि यहाँ तक लोग आ भी जाते हैं। इसके बाद क्या करना है किसी को कुछ नहीं पता। इसके बाद दो तरह के एडिटर्स है, एडिटिंग प्लेटफॉर्म्स है, एक है सोर्स एडिटर, एक है विजुअल एडिटर। सोर्स एडिटर में आपको जो है सोर्स जो होता है सोर्स कोड वो एडिट करने को मिलेगा, और विजुअल में जो है आपको जो विजुअल्स है जो सोर्स कोड के बाद जो दिखता है उस टाइप का एडिट करने को मिलेगा। और तो मैंने ये आर्टिकल पहले से किया हुआ है, अब मैं इसको सिंपली कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, सिलेक्ट ऑल करके। अब मैं आपको बताऊंगा कि मैंने इस पर क्या क्या किया है, सब कुछ बताऊंगा। तो इसके बाद मैंने इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब पेस्ट करने के बाद ये देखिए ये मैंने आर्टिकल पेस्ट कर दिया है। अब क्या करना है, अब मैं इसको पहले तो मैं पब्लिश कर देता हूँ। ये देखिए ओके दबा के पब्लिश कर दिया, ये मेरा आर्टिकल पब्लिश हो गया।
तो अब आप आप लोग बोलोगे कि ये पब्लिश तो हो गया, लेकिन ये कहाँ से नॉलेज है, ये जो ये बॉक्स है, नॉलेज बॉक्स है, ये इसको इन्फो बॉक्स भी कहते हैं, तो ये कहाँ से आया, ये सब कहाँ से आया, ये पार्ट कैसे हो गया, ये बहुत लोग पूछ सकते हैं, क्योंकि जिनका मतलब एकदम कुछ भी नॉलेज नहीं होता उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ये प्रॉब्लम करता है। तो मैं अभी आपको बताता हूँ। तो ये जो ये है जिसको हम इन्फो बॉक्स बोलते हैं, इसको नॉलेज बॉक्स भी बोला जाता है। तो इन्फो बॉक्स ये जो है इसको आप, ये आप कहाँ से लाओगे? तो इसको आप लाने के लिए सबसे पहले आप गूगल पे जाइए, अपने टाइप कीजिए इन्फो बॉक्स पर्सन, ठीक है, टाइप किया। तो टाइप करने के बाद सबसे पहला जो लिंक आएगा, सबसे पहला, उस पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद स्क्रॉल कीजिए, स्क्रॉल कीजिए, स्क्रॉल कीजिए। आपके पास दो ऑप्शन है, एक छोटा वाला, एक बड़ा वाला। आप ये आपके ऊपर है कि आप कितने सारे डिटेल्स जो है वो ऐड करना चाहते हैं अपने नॉलेज पैनल में। तो इस पर करने के बाद ये जो आपका सोर्स कोड दिख रहा है, क्योंकि हम सोर्स कोड में एडिट कर रहे हैं, तो इसको आप सिंपली कॉपी कर लीजिए। सिलेक्ट ऑल पे ये पूरा सिलेक्ट हो रहा है, ठीक है। इसको मैं ऐसे ही कॉपी कर लेता हूँ, इसमें से रुकिए एक मिनट। ओ ये इन्फो बॉक्स पर्सन ये ऐड नहीं हो रहा है, इसको मैं सिंपली ऐसे ही कॉपी कर लेता हूँ। अब ये वाला वीडियो बनाने के बाद मैं सबको ये भेज सकता हूँ ताकि सब लोग का डाउट क्लियर हो जाए, क्योंकि मुझे बहुत सारे लोगों को एक दिन में बताना पड़ता है, जिससे मेरा टाइम वेस्ट होता है बहुत ज़्यादा। तो मैं इसको सबसे पहले तो कीप में जाके सेव करता हूँ। ये देखिए, हाँ ये थोड़ा गड़बड़ हो गया है, ये इसमें एक्चुअली ये ऊपर वाला नहीं आया, इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है इसमें। तो चलिए मैं आपको छोटा वाला करके दिखाता हूँ ताकि कुछ प्रॉब्लम हो ना आगे। कॉपी, ठीक है। अब मैं इधर आता हूँ, शौर्या भारद्वाज पर जाता हूँ फिर से। तो इसमें जो है अब ये इसको कैसे एडिट करना है, इस पर इंफॉर्मेशन कैसे डालना है, उसके लिए मैं एक सैंड बॉक्स बनाता हूँ। अगर आपको नहीं पता सैंड बॉक्स क्या है तो मैं आपको बता दूँ। सैंड बॉक्स एक ऐसा जो है एडिटिंग प्लेटफॉर्म है, एक ऐसा पेज है जिसमें आप wikipedia में सारे विकीज़ में होता है। सैंडबॉक्स में आप कुछ भी एडिट करने के लिए कि इसके बाद इसको एडिट करने के लिए मतलब मेन मेन जो एक जो स्पेस है उस मेन स्पेस से छुपा के अगर आप मतलब साइट में कुछ एडिट करना चाहते हो, देखना चाहते हो, एक्सपेरिमेंट करना चाहते हो कि ये वाला एडिट करने से क्या होगा, ये वाला करने से क्या होगा, तो उसके लिए हम विकी में सैंडबॉक्स यूज़ करते हैं। तो इसके लिए हमें पेज का नाम स्लैश सैंडबॉक्स डालना पड़ता है। तो यहाँ पे हम ये पेज क्रिएट कर लेते हैं। तो इसमें मैं ये पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए ये पेस्ट होगा। ये देखिए ये ऊपर में इन्फो बॉक्स पर्सन तो आया ही नहीं, तो मैं ये ऐड कर देता हूँ इन्फो बॉक्स पर्सन।
इन्फो बॉक्स पर्सन। अब जो इसमें है, इस पे आपको सबसे पहले तो अपने आर्टिकल का नाम यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये इक्वल्स टू के बाद जैसे मेरे आर्टिकल का नाम है शौर्या, तो मैं शौर्या भारद्वाज यहाँ पे डालूंगा, S H A U R Y A, Shaurya Bhardwaj. तो जो भी है नाम, वो स्पेलिंग मुझे याद नहीं आ रहा है, तो ये मैं डा-, डालूंगा सबसे पहले। उसके बाद इमेज, इमेज में आपको जो है Gyaanipedia कॉमन्स पे जाके इमेज अपलोड करना है। उसके लिए अगर आपको नहीं पता तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। पहले तो मैं ये आर्टिकल पे काम करता हूँ इस फिर पे, उसके बाद इमेज का कैप्शन, उसके बाद आपका बर्थ नेम क्या है वो डालना है, और यहाँ पे आपको आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है। तो जैसे कि मैं अपना डेट ऑफ बर्थ डालता हूँ, यहाँ पे देखिए ईयर है मेरा two thousand, two thousand year है, मंथ है मेरा ट्वेल्व और डे है ट्वेंटी थर्ड। तो अगर आप मैं भी डेट ऑफ बर्थ डालूंगा तो ये जो आपका ये टेम्पलेट लगा हुआ है इस पर, तो इससे क्या होगा, अभी ये शो नहीं हो रहा है, क्यों, क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि ये डाला हुआ है। इसको हमें हटाना है सबसे पहले तो ये जो चीज़ है इसको हमें पूरा का पूरा हटाना पड़ेगा। यहाँ पे फिर ये शो होगा, इसको हटाते हैं, ये देखिए मैंने इसको हटा दिया है। तो अब मैं अगर नेक्स्ट करूँगा तो ये देखिए ये शो हो रहा है यहाँ पे बॉन्ड। तो यहाँ पे बॉन्ड एक्चुअली नाम किसी और का मैंने डेट ऑफ बर्थ में डाला है। तो यहाँ पे देखिए बॉन्ड में दिसंबर ट्वेंटी टू थाउजेंड, और ये अपने आप इसने फाइंड कर लिया कि मेरा जो एज है ये अभी 2020 में 19 इयर्स का हूँ मैं, है ना। तो इसके बाद आपको बर्थ प्लेस डालना है। बर्थ प्लेस जैसे कि कोलकाता डाल दिया, कोलकाता इंडिया। और हाँ, कुछ कुछ लोग बोलते हैं इस पेज को लिंक कैसे करो, मतलब इस पे दबा के आप दूसरे पेज पे चले जाते हो, वो कैसे करूँ, तो वो मैं दिखाता हूँ। अगर आप कोलकाता दबाएंगे तो यहाँ पे सिर्फ कोलकाता आएगा। तो इस पर अगर आपको लिंक चाहिए ना, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे ये वाला जो ब्रैकेट है, ऐसा वाला ब्रैकेट, तो इसको दो बार ऐसे और यहाँ पे अगर आप ऐसे करेंगे तो लिंक क्रिएट हो जाएगा। इंडिया में भी मैं ऐसे ऐसे करता हूँ। तो ये देखिए, अगर ये थोड़ा अनएक्सपेक्टेड क्या आ रहा है पता नहीं, कभी कभी होता है सर्वर में प्रॉब्लम, तो उसकी वजह से आता है। ये देखिए ये अभी ब्लू हो गया है, है ना। तो अब मैं इसको सेव करता हूँ इस वाले पेज को। तो सेव करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे आप दबा के इधर जा सकते हो कि कोलकाता का ये इन्फॉर्मेशन आ गया है। तो ऐसे ही आप, मैंने ये दो तीन मिनट दिखाया, तो आप जो है सारे फील्ड जो है, आपका नेशनलिटी क्या है, आपका जो एजुकेशन क्या है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, और भी जो बाकी डिटेल्स है वो आप भर सकते हो। तो चलिए हम फिर से उस वाले पेज पे चलते हैं। अब आपका दूसरा सवाल कि दूसरा सवाल ये है कि आप जो है इसमें रेफरेंसेस यानी कि जो सोर्सेज है वो कैसे ऐड करोगे। तो वो ऐड करने के लिए आपको जो है विजुअल एडिटिंग पर जाना पड़ेगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये आपके बहुत सारों के मन में ये प्रश्न होगा कि ये जो है ये पार्ट पार्ट कैसे किया हुआ है। तो ये पार्ट पार्ट ऐसे किया हुआ है, अगर आप कुछ भी डालते हो जैसे कि मैं एक काम करता हूँ, इसको ही इसका पार्ट बना के दिखाता हूँ। अगर आप कुछ भी डालते हो तो जैसे कि मैंने यहाँ पे एक वर्ड डाला, ये देखिए ये है, तो मैं इसको एक काम करता हूँ यहाँ पे, तो इधर ये रहा, इधर एक मैंने वर्ड डाला, वर्ड है अर्ली लाइफ एक्सटेंड, एक्सपेंड हो गया ये, T E N D extended, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक वर्ड डाला अर्ली लाइफ एक्सपेंडेड। तो अब अगर मैं ये करूँगा तो ये स्प्लिट नहीं होगा, है ना, ये कुछ भी नहीं होगा। तो अब हमें करना क्या पड़ेगा, अब हमें करना ये पड़ेगा कि इसके आगे दो इक्वल्स टू और यहाँ पे दो इक्वल्स टू ये डालना है। अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अभी नहीं आ रहा है शायद, अच्छा हाँ ये कुछ प्रॉब्लम, अच्छा यहाँ पे लिंक का कुछ प्रॉब्लम मैं आपको दिखाता हूँ, ये लिंक की वजह से हो नहीं पा रहा है, ठीक है। ये, ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर इसने कैसे एक्सटेंड किया हुआ है। तो ये देखिए, तो यहाँ पे डबल इक्वल्स टू यहाँ पे और यहाँ पे डबल इक्वल्स टू डाला है, तो ये आर्टिकल जो है वो पार्ट हो गया है, है ना। ये देखिए, तो यहाँ पे भी वैसे ही है। अगर आपको कुछ भी पार्ट करना है तो आप उसको मतलब लिख के वो वाला वर्ड इस पर डबल इक्वल्स टू और इस पर डबल इक्वल्स टू दोनों आप डाल सकते हो, है ना। इस पर भी वर्क पे देखिए, आप वर्क पे भी double equals to double equals डाला हुआ है। तो अब अगर आप ऐसे करोगे तो आपका जो है ये, ये एक मतलब अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। इस इसमें क्या होता है कि अब हमें पता लग जाता है कि हाँ भाई ये जो पोर्शन है ये अर्ली लाइफ कैरियर के बारे में है, ये जो पोर्शन है ये ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में है, ये जो पोर्शन है, पोर्शन है वो काम के बारे में है। तो ऐसे हमें पता लग जाता है। तो और इससे क्या होता है, एक मतलब आर्टिकल को एक अलग सा जो है एक क्या कहते हैं एक अच्छा सा व्यू मिलता है जिसमें कि पढ़ने में सुविधा होती है। अब हम बात करते हैं कि हम लिंक कैसे ऐड करें। तो लिंक ऐड करने के लिए सिंपली आप यहाँ पे जाइए और विजुअल एडिटिंग पे जाइए। तो जाने के बाद ये आपका खुल गया। विजुअल एडिटिंग में मैंने आपको जैसे कि कहा था कि आपको जैसा आपका उस पर दिखेगा वैसा ही आपका इस पर दिखेगा। तो ये हमारे पहले से कुछ जो है रेफरेंसेस ऐड किए हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो वन टू थ्री। तो रेफरेंसेस ऐड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पे कुछ ऐड करना है तो यहाँ पे इसको कर्सर को ले जाइए यहाँ पे, ठीक है, ले गए। उसके बाद इस वाले बटन को दबाइए, उसके बाद बेसिक को दबाइए। दबाने के बाद आपका जो भी लिंक है, रेफरेंस है, वो यहाँ पे आप पेस्ट कर दीजिए। एक्स वाई जेड जो भी लिंक है आपका पेस्ट करने के बाद यहाँ पे इंसर्ट वाला बटन दबाइए। जैसे आप इंसर्ट वाला बटन दबाएंगे यहाँ पे जो है आपका लिंक जो है वो ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका ब्लू आएगा ये वाला, तो इसको दबा के आप सेव कर दीजिए, जैसे मैंने सेव किया पहले भी।
तो ये था पूरा आर्टिकल का पूरा पूरा का पूरा प्रोसेस। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा, क्योंकि मैंने ये बहुत टाइम लेके 15 मिनट्स का हो गया, 16 मिनट का होने वाला है, 15 मिनट हो गए। मैंने ये बहुत टाइम लेके आर्टिकल, ये जो वीडियो है ये मैंने बनाया है, बहुत टाइम लेके आप लोग को ये समझाया, मैंने एक एक स्टेप समझाया। मैं आशा करूँगा कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ पसंद आना ही चाहिए, क्योंकि मैंने इतना मेहनत किया है। मैं यहाँ पे गर्मी में बैठ के मैं पसीना पसीना हो रहा हूँ, आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक तो कीजिए ही, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को प्लीज़। और हाँ, सब लोग घर पे रहिए, लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन का पालन कीजिए, इससे हमारा फ़ायदा होगा, हमारे देश का फ़ायदा होगा और हमारी सोसाइटी है उसका फ़ायदा होगा। और सब सब लोग सुरक्षित रहिए। मैं आशा करता हूं कि आप लोग सुरक्षित रहेंगे। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों के फैमिली में सब कुछ ठीक होगा और ये जो पेंडेमिक है वो जल्दी से जल्दी ये ख़त्म हो जाएगा। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।